हेलो एबरिवर आज हामी डेरिवेटिव को वड़ा क्वेचिन बनाऊचू जून फर्स्ट प्रिंस्वल बाटा बनाऊनू पड़ने हुँँछ क्लाश्य ट्रॉला गजिए रामनो फर्स्ट क्वेचिन राज है एको पावर साइन एक्स यो बनाऊनू वड़ा गाड़ी अन्योटि म्तमी हुँछ लाए कि यूटा शानू की फर्मूला बन्चू ती वर्याद गवन्वर गवन्वर्न पर्यों फर्स्ट पल्ल् limit x tends to 0 e को पावर x minus 1 by x equal to kya हुँँचा बंदा करी 1 हुँँचा यो बुजनू पर यो यो फर्मूला बनाव दा करी माइन मा हुँचा हुँचा बंदा पर यो सबंदा पहला और को फर्मूला बंदा करी sin c minus sin d equal to 2 cos c plus dy2 dot sin c minus dy2 यो फर्मूला पनी बनाव दा करी दिमागवा हुँचा यो दुटा फर्मूला हुचा फर्मूला हुचा तए यो तो हमें लिमिट में एक आरामा पढ़े वला यो पनी 10 देकिनी पढ़े आए हुचा यो तए ने पढ़े वला यो करा कहीं न गरने सब बंदा पहला solution लेखने आमी solution लेके पसाड़ी अब जुन यो function छे उटा कुणने equal power sin x x लेक के गरने मन्दा एक लेट गर दीने let fx equal to equal power sin x लेकने तेस पसाड़ी के गरने by the principle of derivative एती लेके सी और principle of derivative 12 class मा केचे बंदा गरी f dash x of x equal to limit h tends to 0 yoo f of x plus yoo minus f of x upon yoo हमीं यो पोड़ेशो कुल क्लास माद 12 class को first mutual बंदा गरी यहीचे और को बंदा गरी f dash x बंदा गरी आफ of x बंदा गरी के बुजनु पर्यों हमलाइथ derivative of e को पावर sin x upon dx अब एता के गरने बंदा गरी हेरा simple तरीका limit h tends to 0 अब f of x plus yoo अर्थार्थ पहला तो यहां केच f of x तो यहां केच x यहां अब x plus yoo बंदा गरी यहां पनी के गरने मनदा गरी x plus yoo नहीं लेके दिमलाए अर्थार्थ e को पावर sin x plus yoo minus e को पावर sin x कि नहीं बंदा गरी सेम यहां upon yoo यहां पन गरने बंदा गरी फिर दिमाग मा अला गरी अब एस बंदा गरी पुनिस्टेप गरने बंदा गरी अब के गरने बंदा गरी हामेलाई लाउननों यस्तो चा हेरा इस्तो भंमा अब जून कोईशेर मा पने e को पावर सम्थिंग आये बंदा एकर दिमाग मा सब भंदा पे लाई यह आउनू परियो इसको अर्थ के बुझनू परियो हामेलाई कि e को पावर जती होस सब ले हामेलाई लेट करनू पर चागणना कि बुझनू परियो यह फर्स्ट कुरा किनो मने हामेलाई एसतो फर्मा लाउनू परियो e को पावर x फर्मा अब एक को पावर x फर्मा लाउन लाई यहाँ ते कुन होस x प्रुठ हमा k होस y होस मतलब छहीन तो येसले ये गर्ण मों लेट गर्णू पर्यों तामी क्ये गर्णा गर्णा गरी put sin x equal to y put गरी दिन छो and sin x plus y equal to y plus k put गरी दिन छो तार सब्ब एक क्वेचन में स्थी हुन चेर sin x समातर तो y गर्णू x plus y गर्णू x plus y गर्णे y plus क्ये गर्णू such that as y tends to 0 k tends to 0 भयो यह बुजनू पर्यों अब कसरी भयो बन्दाया खेरी अब येच टेंस to 0 छो और k tends to 0 कसरी भयो बन्दाया खेरी ती बुजना ला हमीं क्ये कर्ची बन्दाया यह रफली आरी हेरो roughly पनी हेर दाउन चा अब हेर एस बाट हेर यह बाट हेर sin x plus y equal to sin x plus k हुँच अब तीमी यहाँ s को ठाओ मा अगर 0 राखेर बन्दाया केरी यो के में दिन चा sin x equal to sin x plus k अब साइन एक साइन एक साइन एक स कटियो ते k equal to 0 भय दियो ते ही कुरा में पनी यहाँ पनी लेखी दिया छो कि k equal to 0 भय दियो अब यहाँ पसाड़ी फेरी आमी आगा यहीं बाते स्टाट करूं और तीमी एस्तोपण लेखना सक्षों एस्तोपण लेखना सक्षों जोनी जीला के तो लेकर और f of x equal to limit h tends to 0 अब यहाँ को ठाओ मा sin x plus y को ठाओ मा y plus k लेखना पाइन चा अब e को पावर y plus k minus sin x को ठाओ मा y लेखना पाइन चा अपन यहाँ फेरी limit h tends to 0 अब है रधा इसलाए हामी यो टर्म लाए यो टर्म लाए बुझावना ले मात रहो e को पावर y plus k लाए हामी e को पावर y multiply e को पावर k according to sorts हमें इस तो लेकना सक्षो बंदा केरी बुझावना पर अर थार्थ यहाँ बाट इस हमी ले e को पावर y common लिए बंदा खेरी e को पावर k यो पनी common आयो वनेको 1 आपन यज अब e को पावर y यहाँ तो लिमीट ही छही ना किने हम लिमीट है हमाच हामरो तेसले यह गरूँ आमें हाटाई दियूं इसले आगाडी लाए दियूं हमीं तो e को पावर y लिमीट h tends to 0 अब e को पावर k minus 1 आपन हामी यहाँ के लेखने सक्छो मजाले डट अब k लेखे बंदा के लाए फिर हाटाउनों पनी परियो तो निमीटर आ डिमीटर में हमाँ दुमीठ हमाँ लेकी दियो यह कोट सा फिरी कुरा तेही आये दिन चा अब हेर दा e को पावर y लिमीट अब h tends to 0 शा बंदा के री k tends to 0 हुन चा बुझे चा वामी तो यहाँ के लेके दिन स्वामी अब k tends to 0 e को पावर k minus 1 आपन k तो इसको लागते फिरी चाहे हो यह है एच छा तो फिरी एसमा पई लिमीट लागाए दो मामी लिमीट h tends to 0 प्रोड़क्त लूल छा हमरो लिमीट को तो याद या तो बुझे गरनू अब के चा अब के को भैलू के उन्चा बंदा के अब के को भैलू हमें लेकनू पाड़ अब यू लेकदा के री है रो यू टम है यू टम यू टम अगाड़ी के टम जासते ही लाइक एज सिंस लिमीट x tends to 0 एक को पाबर x माइनस 1 अपन x equal to 1 उन्चा क्यो देना आमात्र याँ एक्स को ठामा के चाहे है ताहमें येसल लाइक ये करना सक्छो वान लेकना सक्छो अर्थार्थ एक को पाबर y.1.limit h tends to 0 रमागाड़ी तपायो लाइवडा रिविजन गराइद दिया थे की sin c minus sin d को फर्मुला याद हुनू पर्यो तेहरा था sin एसले माना की c एसले के मानने हामी c मानने एसले दी मानने ठीक्छा अब साइन c minus d को फर्मुला क्या बाइद दिया चाह टू डोट साइन c minus d आर्थाद x plus h minus x upon 2 dot cos c plus d अब सी भने को x plus h plus x upon 2 ताला को h को h सदाई चाह येसले दीके ही करना ही पाड़े ना हमले ये ती भाड़े अब एस पसाड़े हामी क्या गर्च बना ही ये को पाबर y को आई और फेरी लिमिट h tends to 0 twice अब हेरा दो यो x x कोट यो तो साइन c by 2 y u और एस बाट हीर दा हीरी cos 2x plus s by 2 y u upon h i u अब एता हेर दा खेरी 1 को पाबर y लिमिट h tends to 0 अब माला हेरो 2 माले 2 लाइ फेर यहां लाइ दिया काड़ी लाइ दिया चिंग लाइ अब साइन h by 2 अपन h by 2 गर दा खेरी 2 ले फेर के बोले मंटिवला हे गरनू परे हा मिले यह के गर दियो अब एस माँ पाण लिमिट लाइ दे मंटिपले के संच एस माँ पाण लिमिट लाइ दिया मिले छेटे चूटे h tends to 0 cos 2x plus h by 2 अब हेर फिर उड़ा कुरा बुझाओं जू h tends to 0 6 बन्दा हेरी h by 2 गोर्यों बन्दा हेर के हुँँच 0 by 2 हुँँच बुझनाले मातर हो यो बन्दा को हेर जिर ते हुँँच ते भावर 2 एको पावर y लिमिट h by 2 tends to 0 sin h by 2 h by 2 लेगे दा हुँच बुझनाले मातर हो बन्दा हेरी h by 2 dot 1 by 2 dot अब एस मातर डैट लिमिट लगावना पाइन छे अब h tends to 0 से बन्दा हेरी हामें h को ठाव माँ 0 लेख्यों बन्दा हेरी 2x by 2 भन्दा हेरी 2x by 2 लेख्यों लेख्यों बन्दा हेरी 2 e को पावर y अब यहां पावर 2 चा मेले यहां डैट लाइट लाइगे दिये अब लिमिट h by 2 tends to 0 sin h by 2 h by 2 भन्दा को एसको साटा 1 और कोस x एसको साटा 1 किना लेख्यों बन्दा करी फेर योटा फर्मूला आमें रिवेंबर गरूं लिमिट x tends to 0 sin x by x equal to 1 और x को ठाव मां के से बन्दा करी तो यहां चबाई 2 चा अड़ गे छे न एती लेखे सी आमी 2 टू कैंसिल भाईव e को पावर y dot cos x अब e को पावर y तरह हमरो फंक्शन ते x मां चा तो y को ठाव मां में के लेखे थे हो y भने को sin x equal to y लेखे थे हो आमी तब यहां फिली ते ही लाई देऊ कि e को पावर sin x dot cos x is our answer अब एती भाव अब कते जाने लागला बनावदा खेरी यो मिस्टेखो कि सह यो कसर चे गरने भनना खेरी मां इसको पन्द शान तरीका जिन चू हम रोग केशा e को पावर sin x हम रोग क्वेशन चाहीं ही हो चाहीं इसको डिरेक्ट डिरिवेटी भामी चेक गरना सक्षू एक्जाम एले हमाँ बनावदा खेरी होना सक्षा कि लागला कि मिस्टेक भागी करेक्ट भाया समन्द आगे डिरेक्ट आमी गरू में इसले d e को पावर sin x with respect to x भन्दा गरी d e को पावर sin x अपन d अब यहाँ x सुठ हमा sin x सा भन्दा गरी with respect to sin x equal dot sin x by dx भन्ला ने अब आते में लाग के था बन्दा गरी डिरिवेटी बब e को पावर x with respect to x भन्दा गरी केऊंच e x ने उन्च भन्देको e को पावर sin x ने भई दियो और sin x को डेरिवेटीद केऊंच cos x है रता हामरो एती अंसर आयाच भन्दा गरी हामरो बनायाएको first principle बाट जुन हमी मनायो question तो हामरो ठीक्षा बन्दा गरी बुझनू पर्यों यह देगीशा रह यह दो कुरा धियान दिन्दू के e को पावर सम्थिंग जे भई पनी जे भई पनी e को पर जे भई पनी हमला लाउनू छा limit x 10 to 0 e को पावर x minus 1 x equal to 1 यो फम्मा लाउनू छो सोके गरने बनना गेरे एको पावर मात जे जती पावरस मतलब चाहिना तिसले हामी लेट गरे पसी अगार जे जुन हामी लेट पसारी बनायेको प्रसेडियूर ते अन्नो सार जान्चो धने बाद फेरी आमी नेस्ट वीडियो मा अब लोग को कुर हमी बुझो सिकन मा मी लोग को गुरा बुझो